हेलो दोस्तों, आज की breaking news, बड़ी खबरें, मुख्य समाचार और ताजा तरीन हेडलाइंस के साथ मैं गोपाल मिश्रा हाजिर हूँ लेकर Aaj Ka Akhbar. सुन लिया, समझो, पढ़ लिया। दोस्तों, आज तारीख है 29 नवंबर 2022 और दिन है मंगलवार। आज की latest news अपडेट्स में हम जानेंगे, गुजरात विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियाँ जमकर लगा रही हैं जोर। आरबीआई ने फिर दिया पेटीएम को झटका। मोरक्को से दो शून्य से हारने के बाद बेल्जियम में भड़के दंगे। सिंगर और एक्ट्रेस इरेन कारा का हुआ निधन। और ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों पर डालेंगे नजर। तो चलिए फटाफट शुरुआत करते हैं आज के रोचक तथ्य के साथ। रोज आठ ग्लास पानी पीना चाहिए। कई लोगों से इस तरह की सलाह मिलना आम बात है, लेकिन क्या सच में हमारे शरीर को रोज इतने पानी की जरूरत होती है? हाल ही में 23 देशों में की गई एक research में सामने आया है कि यह सलाह वैज्ञानिक नजरिए से सही नहीं है। कुछ लोगों को रोज दो लीटर की जगह सिर्फ डेढ़ से एक दशमलव आठ लीटर पानी पीने की जरूरत होती है। शरीर की पानी से जुड़ी आधी से ज़्यादा जरूरत खाने की चीज़ों, चाय और कॉफ़ी आदि से पूरी हो जाती है। ऐसे में रोज आठ ग्लास पानी पीने पर जोर देना सही नहीं है। अब सुनते हैं देश दुनिया राजनीति की सभी बड़ी खबरें। गुजरात दौरे के दूसरे दिन पीएम मोदी कल सोमवार को पालीताना पहुंचे। इस दौरान उन्होंने एक बार फिर राहुल गांधी का नाम लिए बिना उनकी पद यात्रा पर निशाना साधा। कहा, जिन लोगों ने गुजरात में नर्मदा का पानी रोकने की कोशिश की, आज उन्हीं लोगों के कंधे पर हाथ रखकर पद यात्रा निकाली जा रही है। मोदी ने कल जामनगर में भी रैली की। उधर राहुल गांधी ने कहा कि बीजेपी मेरी इमेज खराब करने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर रही है। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने रविवार को सूरत की रैली में खुद को अछूत और प्रधानमंत्री को झूठों का सरदार बताया। खड़गे ने कहा, मोदी और शाह पूछते हैं कि कांग्रेस ने पिछले सत्तर सालों में क्या किया। अगर हम सत्तर साल काम नहीं करते तो हम लोकतंत्र नहीं बन पाते। उधर सूरत में आम आदमी पार्टी के चीफ अरविंद केजरीवाल के रोड शो के दौरान पथराव होने की खबर भी आई। दोस्तों, Aaj Ka Akhbar को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने में कृपया मेरी मदद करें और इस पॉडकास्ट को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स व अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जरूर शेयर करें। साथ ही यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। श्रद्धा मर्डर केस के आरोपी आफ्ताब को ले जा रही वैन पर चार से पांच लोगों ने हमला करने की कोशिश की। इनकी हाथों में तलवारें थीं। दो हमलावरों को हिरासत में ले लिया गया है। बता दें कि आफ्ताब के तीन पॉलीग्राफ टेस्ट हो चुके हैं। पांच दिसंबर को नार्को टेस्ट होगा। दावा किया गया है कि श्रद्धा की हत्या करने में आफ्ताब का साथ किसी और व्यक्ति ने भी दिया था। इस बीच श्रद्धा के टुकड़े करने में इस्तेमाल हथियार बरामद हो गया है। उसकी वो अंगूठी भी मिल गई है जिसे आफ्ताब ने दूसरी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट किया था। इस बीच दिल्ली के त्रिलोकपुरी में श्रद्धा मर्डर केस जैसी वारदात का पता चला है। एक महिला ने अपने बेटे के साथ मिलकर अपने पति की हत्या कर दी और शरीर के कई टुकड़े कर डाले। दिल्ली भाजपा ने अरविंद केजरीवाल और मनी लॉन्ड्रिंग केस में जेल में बंद सत्येंद्र जैन का एक पोस्टर शेयर किया है। इसमें जेल से जारी हुए जैन के वीडियो को अमेरिकी वेब सीरीज प्रिजन ब्रेक से तुलना की गई है। इसमें जैन और अरविंद केजरीवाल की फ़ोटो लगाई गई है और कैप्शन में लिखा है, प्रिजन में ब्रेक, आपकी तिहाड़ दरबार सीरीज़। देश के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल एम्स दिल्ली का सर्वर हैक करने वालों ने 200 करोड़ रुपए की डिमांड की है। हैकर्स ने पेमेंट क्रिप्टो करेंसी में करने को कहा है। बता दें कि एम्स का सर्वर बुधवार यानी 23 नवंबर को रैंसमवेयर अटैक करके हैक कर लिया गया था। इससे अस्पताल की सेवाएँ बुरी तरह से प्रभावित हो रही हैं। पंजाब में मुख्यमंत्री भगवंत मान ने वीआईपी कल्चर को रोकने के लिए नया आदेश जारी किया है। इसके अनुसार सीएम मान ने सभी मंत्री, विधायकों और अफसरों को महँगे व आलिशान होटलों की जगह सरकारी गेस्ट हाउसों में रुकने के लिए कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को केंद्र सरकार के प्रति नाराज़गी ज़ाहिर की। कोर्ट ने कहा कि कॉलेजियम में सुझाए हुए जजों के नामों को क्लियर करने में सरकार जितनी देर लगा रही है, उससे जजों के अपॉइंटमेंट के तरीके में खलल पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित ज्ञानव्यापी मस्जिद परिसर का survey archaeological survey of India ASI से कराने के फैसले पर हाईकोर्ट में सोमवार को सुनवाई पूरी हो गई। फैसला दो हफ़्ते बाद आएगा। दुनिया की पहली नेजल कोरोना वैक्सीन इनकोवैक को भारत में इस्तेमाल की मंजूरी मिल गई है। इसे भारत बायोटेक ने बनाया है। केरल में अडानी पोर्ट के निर्माण के खिलाफ हो रहा विरोध प्रदर्शन हिंसक रूप ले चुका है। प्रदर्शनकारियों ने विझिंजम थाने पर रविवार की रात हमला किया है, जिसमें 36 पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। सभी को हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। दरअसल लोग इस इलाके में अडानी का पोर्ट नहीं बनने देना चाहते। गौरतलब है कि बीते रविवार को पुलिस ने पाँच लोगों को अरेस्ट किया था। इसी के बाद गुस्साए लोगों ने थाने पर हमला किया। महाराष्ट्र में रेलवे फुटब्रिज हादसे में घायल हुई एक महिला की मौत हो गई है। हादसे में कुल तेरह लोग घायल हुए थे। कर्नाटक के उडुपी में एक कॉलेज टीचर ने मुस्लिम छात्र की तुलना आतंकी से की, जिसके बाद टीचर को सस्पेंड कर दिया गया है। टीचर ने स्टूडेंट को कसाब जैसा बताया था। चीन के लोग जिनपिंग की नीतियों से बेहद गुस्से में हैं। ऐसा लग रहा है जैसे ज़ीरो कोविड नीति के चलते चीन के हर हिस्से में गुस्से की लहर फैल गई हो। युवा सड़कों पर उतर आए हैं। लोग नारेबाजी करते हुए लॉकडाउन हटाने और आज़ादी देने तक की मांग कर रहे हैं। रूसी हमले के नौ महीने बाद यूक्रेन में हालात बेहद गंभीर हो गए हैं। बिजली कटौती, पानी की किल्लत के बीच कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की के खिलाफ पहली बार जनता के सुर बागी होते दिख रहे हैं। अफ़गानिस्तान में हालात बद से बदतर हो गए हैं। भुखमरी का यह हाल है कि लोग अपने भूखे बच्चों को सुलाने के लिए नींद की दवा दे रहे हैं। कई लोगों के किडनी बेचने की और अपने बहू बेटियों का सौदा करने की भी खबर है। अब सुनते हैं Business वर्ल्ड की latest news. दिग्गज tech and e commerce company Amazon ने एडटेक और फ़ूड डिलीवरी Business के बाद अब इंडिया में अपनी होलसेल डिस्ट्रीब्यूशन सर्विसेज़ भी बंद करने का फैसला लिया है। हालाँकि कंपनी ने कहा कि अमेजन इंडिया के लिए कमिटेड है और अपने वर्टिकल्स को बंद करने के बावजूद देश में अपने इन्वेस्टमेंट्स जारी रखेगी।
ट्विटर के नए बॉस एलोन मस्क ट्विटर की कैरेक्टर लिमिट को 280 से बढ़ाकर 420 कर सकते हैं। एक यूज़र की लिमिट बढ़ाने की दी गई सलाह के जवाब में मस्क ने ये बात कही है। इसके अलावा मस्क ट्विटर 2.0 को एवरीथिंग ऐप में बदलना चाहते हैं, जिसमें कई सर्विसेज एक प्लेटफॉर्म पर यूज़र्स के लिए अवेलेबल हों। शेयर बाजार में कल हफ्ते के पहले कारोबारी दिन तेजी रही। सेंसेक्स 211 अंकों की बढ़त के साथ बासठ हजार पाँच सौ चार पर बंद हुआ। निफ्टी 50 अंक बढ़कर अट्ठारह हजार पाँच सौ बासठ पर क्लोज हुआ। आरबीआई ने पेटीएम को झटका देते हुए पेमेंट एग्रीगेटर के लिए फिर से आवेदन करने का निर्देश दिया है। आरबीआई ने पेटीएम को पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए 120 दिनों का वक्त दिया है। इससे पहले आरबीआई ने पेटीएम सर्विसेज द्वारा मर्चेंट्स की ऑनलाइन ऑनबोर्डिंग को फिलहाल रोकने का निर्देश भी दिया था। अमेरिका के मिसिसिपी में एक फर्नीचर बनाने वाली कंपनी यूनाइटेड फर्नीचर इंडस्ट्रीज ने रातों रात अपने 2700 कर्मचारियों को निकाल दिया। कंपनी की आलोचना की जा रही है। अब सुनते हैं खेल जगत के मुख्य समाचार। कतर में चल रहे फीफा वर्ल्ड कप के दौरान कैमल फ्लू फैलने का खतरा बढ़ गया है। डब्ल्यू एच ओ के वैज्ञानिकों ने यह चेतावनी जारी की है। फुटबॉल के सबसे बड़े इवेंट को देखने आए 12 लाख दर्शक इससे प्रभावित हो सकते हैं। फुटबॉल वर्ल्ड कप में मोरक्को से 2-0 से हारने के बाद बेल्जियम में दंगे भड़क गए। फैंस ने राजधानी ब्रसेल्स में जमकर तोड़फोड़ की और गाड़ियां फूंक दी। एक पुलिसकर्मी ने बताया कि 12 लोगों को हिरासत में लिया गया है। चार बार की world champion Germany football world cup से बाहर होने की कगार पर है। रविवार सोमवार की रात स्पेन के साथ एक एक का ड्रॉ मैच खेलने के बाद स्पेन से उसे अंक बांटना पड़ा। क्रोएशिया ने कनाडा को चार एक से हरा दिया। इससे कनाडा का वर्ल्ड कप का सफर खत्म होता दिख रहा है। वहीं कोस्टारिका ने जापान को एक शून्य से हरा दिया। कैमरून सर्बिया का मैच तीन तीन से ड्रॉ हो गया। कनाडा ने टेनिस का वर्ल्ड कप कहे जाने वाले डेविस कप का खिताब जीत लिया है। उसने स्पेन के मलागा में खेले गए फाइनल मुकाबले में 28 बार की चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को दो शून्य से हराया। 121 साल पुराने इस टूर्नामेंट में कनाडा को पहली बार ट्रॉफी चूमने का मौका मिला है। बेन स्टोक्स की कप्तानी में इंग्लैंड की टीम तीन टेस्ट की सीरीज के लिए पाकिस्तान पहुंच चुकी है। सीरीज का पहला मैच एक दिसंबर को रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। युवा बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ ने विजय हजारे ट्रॉफी में महाराष्ट्र की ओर से खेलते हुए उत्तर प्रदेश के खिलाफ मैच के एक ओवर में सात छक्के जमा दिए। वे लिमिटेड ओवर क्रिकेट में यह कारनामा करने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। दिग्गज एथलीट पीटी उषा सोमवार को इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष बन गईं। National rifle association of India के Ajay Patel senior vice president चुने गए हैं। इस पद के लिए भी पटेल के अलावा कोई दूसरा कैंडिडेट नहीं था। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि Aaj Ka Akhbar आपको पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को अपनी एक प्यारी सी लाइक देकर सपोर्ट करना ना भूलें और इसे उन मित्रों के साथ जरूर शेयर करें जो बिना समय गंवाए दिन भर की बड़ी खबरों को सुनना चाहते हो। तो चलिए अब सुनते हैं मनोरंजन जगत की कुछ बड़ी खबरें। साउथ के स्टार महेश बाबू ने हाल ही में अपने पिता को खोया है। हालांकि उन्होंने हिंदू धर्म की परंपराओं के अनुसार अपना सिर नहीं मुंडवाया, जिस पर उन्हें ट्रोल किया जा रहा है। कुछ लोगों का कहना है कि ट्रांसप्लांटेड हेयर के कारण वे ऐसा नहीं कर सके। शिल्पा शेट्टी ने मुंबई में एक पिज्जा रेस्टोरेंट शुरू किया है, जिसका एक वीडियो सामने आया है। इस वीडियो में शिल्पा पेपराजी को अपने रेस्टोरेंट के बाहर पिज्जा खिलाती नजर आ रही हैं। म्यूजिक की दुनिया में अपनी अलग पहचान बनाने वाली सिंगर और एक्ट्रेस इरेन कारा का निधन हो गया। 26 नवंबर को तिरसठ साल की उम्र में गायिका ने फ्लोरिडा शहर में अपनी अंतिम सांस ली। वरुण धवन और कृति सेनन हाल ही में अपनी फिल्म भेड़िया का प्रमोशन करने एक रियलिटी शो में पहुंचे। वहां बातों बातों में वरुण ने इस बात का इशारा किया कि कृति सेनन आदि पुरुष में उनके को स्टार प्रभास को डेट कर रही हैं। रणवीर सिंह, पूजा हेगड़े और Jacqueline Fernandez starrer movie Circus का टीजर रिलीज हो गया है। इस फिल्म में रणवीर सिंह अहम किरदार में दिखाई देंगे। उनके अलावा फिल्म में जॉनी लीवर, संजय मिश्रा जैसे कई दिग्गज कॉमेडियन शामिल हैं। और अब आज की रोचक खबर, चोर कुछ भी चुरा सकते हैं। बिहार में लोहे के पुल और रेल इंजन के बाद अब मोबाइल टावर चोरी होने का मामला सामने आया है। घटना राजधानी पटना की है। चोरों ने जमीन मालिक से कहा कि कंपनी बंद हो गई है, इसलिए टावर हटा रहे हैं। इसके बाद चोर तीन दिन में सरेआम टावर का एक एक हिस्सा खोल कर ले गए और किसी को भनक तक नहीं लगी। तो दोस्तों, ये हो गई आज के प्रमुख समाचार पत्रों में छपी ताजा तरीन खबरें। अब समय है कल पूछे गए प्रश्न का उत्तर देने का। कल मैंने पूछा था, कैट के फुल फॉर्म में ए का क्या अर्थ है? एडमिशन, एप्टीट्यूड या एनालिटिकल? सही जवाब है एडमिशन। जिन्होंने भी सही उत्तर दिया उन्हें बधाई। और अब आज का सवाल, आज का सवाल है कि हु ने फीफा वर्ल्ड कप के दौरान कौन सा फ्लू फैलने की चेतावनी जारी की है? A bird flu, B camel flu या सी स्वाइन फ्लू? कृपया comment के माध्यम से अपना उत्तर जरूर दें। Aaj Ka Akhbar अंत तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। And once again I request you to please subscribe our channel and share this podcast with your friends. तो कल फिर होगी मुलाकात, क्योंकि हर दिन हर बार लेकर आता हूं मैं Aaj Ka Akhbar. तब तक के लिए नमस्कार।